हेलो फिन दोस्तों सागें थैपका हमारे शैनल पर आपके फेवरिस सील है इम्ली में चल रहा है हाई वोल्टेज रामा जहां पर जाने वाली है आदिते की यह आदास जियां दोस्तों देखने को मिलने वाला है पादक ने लगा दिया है अब आदिते की कान में ही बॉम और व आदिते की बहुत बेरी तरह से टेंशन हो जाती है और माली नी तो यहां पर लगा देती है इल्जाम इम्ली पहीं कि इसी ने यह सब कुछ किया है और इम्ली यहां से जेल से बाग कर पहुंच जाती है पक डंडिया और आर्यन को जब पता चलता है तो वो भी उसके पीचे पीचे चला जाता है इम्ली का आर्यन ही साथ देने वाला है लेकिन यहां पर टैनिंग पॉइंट तो तब आएगा जब आदीते यहां पर बच नहीं पाएगा जिया दोस्तों देखने को मिलने वाला है कि आदीते को बचाने की काफी कोशिश इम्ली और आर्यन करने वाले ह लेकिन यहाँ पर सब जगे बॉम लगे होते हैं यानि कि पूरे गाउं में ही उल आतंग ने लगा दिया है बॉम और इससे ही का नतीजा होगा आने वाले एपिसोर में कि आदीते अपनी यादास खोबेटेगा क्योंकि वो येरफोन उसके कान के पास ही फट जाने वाला है औ कि आदीते के लिए प्लास्टिक सर्जरी अरेंज करवाने वाला है और इसके जान बचाने के लिए उसका चेहरा बदल दिया जाएगा यहां दोस्तों देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर टर्निंग पॉइंट तो तबाता है जब आदीते की याद दास्ती चली जाएगी और उसे इमली के अलावा कुछ याद नहीं रहेगा यहां दोस्तों देखने को मिलने वाला है कि उससे सिर्फ इमली याद रहेगी ना कि माली नी और यहीं पर सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट आने वाला है कि इमली एक बार फिर से आदिते के पास पहुँच जाएगी यानि कि त्री पाटी निवास में और माली नी की इलिए वो एक बार फिर से मुसीवते बढ़ जाने वाली हैं क्योंकि माली और उसके पूरी कहानी को ही आदिते बुला चुका है कहानी में पूरी तरह से माली नी उसकी यादास से गायब हो जाएगी अब देखना इंटरेस कर दो कर दो